फोकस green energy और जीवाश्म ईंधन को बाय बाय कहने का अब भारत ने पूरी तरह से मन बना लिया है, जिसके लिए भारत लिथियम आयन सेल के क्षेत्र में दो गुनी रफ्तार से आगे बढ़ चुका है। क्योंकि अगर भविष्य को ध्यान में रखकर आगे बढ़ा जाएगा तो ओपेक ही क्या, तेल उत्पादक जितने भी देश हैं उनको तगड़ा जवाब देना आसान हो जाएगा। और इसी कड़ी में भारत की सबसे बड़ी ऑटोमेटिव बैटरी निर्माता Exide Industries अगले कुछ वर्षों में बेंगलुरु में 12 गीगावाट के लिथियम आयन बैटरी सेल निर्माण सुविधा स्थापित करने के लिए 6000 करोड़ रुपए तक का निवेश करने वाली है। वहीं इस संयंत्र का पहला चरण अगले 27 से 30 महीनों में पूरा होने की उम्मीद है, जिसमें लगभग 4000 करोड़ रुपए की निवेश की संभावना है। आपको बता दें कि अत्याधुनिक green field multi gigawatt lithium ion battery cell निर्माण सुविधा नए जमाने के इलेक्ट्रिक मोबिलिटी और स्थिर एप्लीकेशन व्यवसाय को पूरा करेगी। मतलब यहाँ Exide भारत की निर्भरता दूसरे देशों पर से समाप्त करने में एक बड़ी भूमिका निभाने वाली है, क्योंकि अगर स्वदेशी बैटरी का इस्तेमाल किया जाएगा वो भारतीय मौसम को आसानी से झेल सकेगी और जो आग लगने की घटनाएं पिछले कुछ वक्त से देखने को मिल रही है उसमें भी ब्रेक लगती हुई दिखाई देगी। वहीं Exide एक कर्ज मुक्त कंपनी है जिसके पास पर्याप्त भंडार मौजूद है। वहीं Karnataka industrial area development board यानी कि के आई ए डी बी के साथ hitech defence and aerospace park phase two Bengaluru में 80 एकड़ ज़मीन का सौदा किया गया है। इसी के साथ ही साथ पिछले साल कंपनी ने एस वोल्ट एनर्जी टेक्नोलॉजी के साथ multi year technical corporation agreement पर हस्ताक्षर किए हैं, जिससे साफ समझ आ रहा है कि Exide lithium ion battery के बाजार में एक बड़े खिलाड़ी के रूप में उभरने की योजना बना रहा है। और Exide की सहायक कंपनियों में से एक next changer lithium ion battery pack और मॉड्यूल बनाती है और ये भारत की सबसे बड़ी इकाइयों में से एक है। वहीं कंपनी को अगले 8 से 10 वर्षों में अपने लिथियम आयन सेल निर्माण व्यवसाय से लगभग 10,000 से 12,000 करोड़ रुपए का वार्षिक राजस्व उत्पन्न करने की उम्मीद है। वहीं Exide के पास गुजरात में पहले से ही 1.5 gigawatt lithium ion battery module बनाने की सुविधा है, जिसने परिचालन भी शुरू कर दिया है, जिससे आप समझ सकते हैं कि Exide एक ऐसा छुपा हुआ खिलाड़ी है जो भारत की 50% बैटरी की ज़रूरतों को आसानी से पूरा कर सकता है, जो भविष्य में भारत को एक किंग मेकर बनाकर रख देगा।